नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। यूपीपीआरपीबी के द्वारा एक टेंडर फिर से निकाला गया है और यूपीपीआरपीबी जो पुलिस भर्ती बोर्ड है आपका, इनका काम ही क्या है कि टेंडर तो निकालते हैं लेकिन उसके बारे में बताते नहीं है कि क्या हुआ। जैसे ये जो टेंडर है वो टेंडर जो है आपका वो किसके लिए है, जो ये आरक्षित नागरिक पुलिस के पद हैं कुशल खिलाड़ियों के लिए, इनके लिए टेंडर है। ऐसा नहीं कि ये पहली दफा निकाला गया है, ठीक है। इस पर हम डिस्कस करने से पहले जो मेन मुद्दा है हमारा उस पर डिस्कस कर लेते हैं। कब का constable के लिए टेंडर निकाला गया था, अभी तक उसका पता आता पता नहीं है कि वो टेंडर कहाँ है, कौन सी कंपनी ने किया था, दो बार उसको किया गया, उसका कोई भी उसमें इंफॉर्मेशन नहीं आया है। दूसरी बात, radio operator के एग्जाम के लिए टेंडर निकाला गया था, उसका भी डेट बीत गया, ये भी नहीं पता कि किस कंपनी ने अप्लाई किया है, कोई फाइनल हुआ है कि नहीं हुआ है, उसका भी कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिल रहा है। पता चले फिर एक डेढ़ महीने बाद फिर से ये रीटेंडर करें उसी चीज को, जैसे इस वाले में कर रहे हैं। तो इनको समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या करने वाले, एग्जाम कब होगा, क्या कंडक्ट कराएंगी, वैकेंसी कब आएगी। सबसे ज्यादा बच्चे जो वेट कर रहे हैं constable की, अब बच्चे ओवर एज हो जाएंगे तब वैकेंसी ला के देंगे। इनका पूरा मोटो ये है कि भैया 24 का इलेक्शन है और योगी जी का एक टारगेट बेस जो ये चल रहा है कि हमने एक साल में इतने रोजगार दिए। अब अगर ये वैकेंसी निकालेंगे, साल का एंड होने वाला है, तो इस सम, इस साल में जितना देना था इन्होंने कह देंगे कि हमने एनएम कराया, हमने लेखपाल की वैकेंसी कराया, इसमें हमने जूनियर असिस्टेंट 16 वाले की ज्वाइनिंग करा दिया, कुछ भी मतलब जोड़ जाड़ के इनका हो गया है, इस साल भर का कोटा पूरा हो गया है। तो ये अगले साल के लिए अब फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं कि भैया हम मोदी जी को सपोर्ट में आए तो अगले साल में ये सिपाही वाली भर्ती निकाल देंगे, और भी जितनी भर्तियां हैं जो आपकी हमें लग रहा है इधर रुकी पड़ी हुई हैं, और एग्जाम भी अगर radio operator का उधर ही करा देंगे और सिलेक्शन वलेक्शन उधर ही देंगे तो उसी साल का वो गिना जाएगा। भला ही वैकेंसी जनवरी से ही स्टार्ट हो गई थी radio operator वाली, लेकिन अभी भी उसका कुछ अता पता नहीं है। तो ये मान के चलो कि radio operator तो इस साल मुश्किल ही है, नहीं होने वाला, अगले साल ही होगा। Constable भी इस साल मुश्किल ही लग रहा है, जब उसके टेंडर का आता पता नहीं, नोटिफिकेशन आ जाए तो आ जाए, वो अलग बात है, लेकिन एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन तो नहीं होगा, सिंपल सी बात है। अभी जो ये टेंडर है, ये टेंडर यही बता रहा है कि इन पे कोई कंपनियां ढंग की नहीं आ रही हैं और ये खारिज करते जा रहे हैं, क्योंकि एक कंपनी आएगी तो उसको तो ले नहीं सकते, एटलीस्ट ऑप्शन तो इनके पास होना ही चाहिए, ठीक है, तो वो इनको मिल नहीं रहा है। अभी यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि आरक्षित नागरिक पुलिस के 534 हाँ यहाँ पे ध्यान से देखना, 534 पद पर कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती के विभिन्न कार्यों संपादन हेतु आरएफक्यू संख्या पीआरपीबी एक कुखी जीरो थ्री दो हजार बाईस दिनांक नौ नौ दो हजार बाईस को माध्यम से ओपन टेंडर के माध्यम से एजेंसी और फर्मों की कार्यदायी संस्थाओं को दिनांक तेईस नौ तेईस सितंबर तक निविदाएं प्रस्तुत करने हेतु आमंत्रित किया गया था, परंतु मात्र जीरो एक फॉर्म से निविदा प्राप्त होने के कारण उक्त आरएफक्यू निरस्त कर दिया गया। ठीक है, समझ रहे हो। एक बार जब किया गया 29 तारीख तक मांगा गया था, तेईस नौ तक, तेईस सितंबर तक, तो एक कंपनी ने सिर्फ अप्लाई किया था टेंडर में, इसी वजह से इसको निरस्त कर दिया गया आरएफक्यू को। फिर से क्या किया गया कि अब आरएफक्यू संख्या पीआरपीबी एक जीरो थ्री दो हजार बाईस दिनांक तीस नौ दो हजार बाईस निर्गत करते हेतु दिनांक दस दस दो हजार बाईस को समय बारह तीस बजे अपराह्न तक भर्ती बोर्ड में निविदाएं प्रस्तुत करने हेतु आमंत्रित किया गया था। ठीक है, फॉर्म निविदा प्राप्त होने के कारण यहां पर निरस्त कर दिया गया। फिर आरएफक्यू संख्या ये, इसको फिर से तीस नौ दो हजार बाईस के निर्गत करते हेतु दिनांक दस दस तारीख तक फिर से आपका क्या मांगा गया था, साढ़े बारह बजे तक मांगा गया था कि कोई आमंत्रण किया गया था, लेकिन वहां पर भी कुछ भी नहीं हुआ आपका। ठीक है, तो अब दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, इसको देखो ध्यान से। बोला है उक्त आरएफक्यू के सापेक्ष पुनः मात्र फिर से फिर से आपका जब दस दस को यहां पर दिया गया था तो फिर से आपका क्या हुआ, एक एजेंसी ने आपका यहां पर दिया था। अब उस एजेंसी में एक ही एजेंसी आई तो फिर से इसको क्या किया गया, दृष्टिगत बोर्ड पूर्व निर्गत आरएफक्यू संख्या इतने को खारिज कर दिया। यहां पर बोला ना, अपनी निविदा प्रस्तुत की गई थी, मात्र एक एजेंसी की निविदा प्राप्त होने के लिए बोर्ड द्वारा आरएफक्यू संख्या ये ये निरस्त कर पुनः, ठीक है, निरस्त कर दिया इसको। फिर पुनः आरएफक्यू संख्या इसको फिर से वही आरएफक्यू सत्रह दस दो हजार बाईस के निर्गत करते हेतु आरक्षित नागरिक पुलिस पांच सौ चौंतीस पदों के कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती। अब यहां सत्रह दस मतलब अभी दो बार निरस्त हुआ, एक ही कंपनी ने आपका अप्लाई किया था, एक एक ही कंपनी। तीसरी बार सत्रह तारीख को फिर से इन्होंने किया और कहा है कि अट्ठाईस दस दो हजार बाईस तक साढ़े बारह बजे तक जो भी एजेंसियां हों वो उनको आमंत्रण किया जाता है। तो फिर से अगर एक ही अप्लाई करेगा तो फिर से निरस्त करेंगे, फिर से ये निकालेंगे, ऐसे ही इनका टेंडर सभी भर्तियों में चलेगा तो कैसे रिक्रूटमेंट प्रोसेस प्रॉपर चल पाएगा? क्योंकि क्या है, कुछ एजेंसियों के अकॉर्डिंग ये नहीं चल पा रहे हैं, टीसीएस यूसीएस जैसा कहती है वैसा ये नहीं कर पाते हैं, बाकी जो छोटी मोटी एजेंसियां इनके क्राइटेरिया को नहीं फुलफिल कर पा रही हैं और बाद में विवाद हो जाता है। आप देखिए एनएसआईटी के साथ क्या हुआ। तो वही सब चीजें हैं कि क्या होगा। अब एनएसआईटी को ये देने की भी नहीं सोच रहे हैं कि हम एनएसआईटी को दें, इतना ज़्यादा यूपीएसआई में दिक्कत आई है तो ये खुद भी थोड़ा सा कतरा रहे हैं एनएसआईटी के चक्कर में।
तो वही बोल रहा है यहाँ पे आरक्षित नागरिक पुलिस पाँच पदों के कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती विभिन्न कार्यों संपादन हेतु ओपन टेंडर के माध्यम से साक्ष्य एजेंसी कार्यदायी संस्थाओं की निविदाएं प्रस्तुत करने हेतु आरएफक्यू बोर्ड की वेबसाइट पर समस्त शर्तों के साथ प्रदर्शित की जा रही है। ठीक है, वही पूरा शर्त जो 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 इनके आरएफक्यू में होता है वही चीजें हैं। आप दिखा दे रहे हैं आपको आरएफक्यू क्या होता है, वो आपने यूपी उसमें भी देखा होगा, जो पुलिस वाला इसमें radio operator में वाले में भी आरएफक्यू होता है और constable वाले में भी। तो मतलब इनके जो शर्तें हैं वो सब चीजें हैं कि कंपनी का टर्नओवर क्या होना चाहिए, कंपनी को क्या क्या काम करने हैं, वो सब एलिजिबिलिटी पार्टिसिपेशन, ये सब चीजें आपको यहाँ पर पूरा का पूरा इन्होंने पब्लिश कर दिया है, दिखा दिया है कि क्या क्या होना, टर्नओवर क्या होना चाहिए, एवरेज टर्नओवर कंपनी का क्या होना चाहिए, उसके बाद से आपके काम क्या होना चाहिए, एक्सपीरियंस क्या क्या होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें आरएफक्यू में है। अब जो इसको फॉलो करेगा वही अप्लाई करेगा, और कहीं कंपनी एक ही कर रही है, दूसरी और कोई कंपनी आ नहीं रही है, तो इनको जो है क्या करना पड़ा, निरस्त करना पड़ा, इनको कोई और ऑप्शन मिल नहीं रहा है और ये चाह रहे हैं ऑप्शन मिले। तो देखते हैं कब तक यूपीपीआरपीबी की ये प्रक्रिया चलती रहती, कब इनकी एजेंसी जो है फाइनल होती है। और सभी के टेंडर स्टार्ट है, अब इसके भी हो गए समझ लो। अगर इसको जो मिल जाएगा तो हो सकता है कि आपके नागरिक पुलिस वाले constable वाले में भी वही आपको हो, लेकिन अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। अभी radio operator का कुछ इन्होंने कंफर्मेशन नहीं दिया कि कौन सा एजेंसी इनको अप्लाई की है। हाँ, हो सकता है कुछ दिन बाद ये लेके आए कि इसको भी निरस्त किया जाता है, फिर से ओपन टेंडर के माध्यम से आमंत्रित किया जाता है एजेंसियों को। तो अब देखते हैं क्या होता है, लेकिन लापरवाही की बहुत ज़्यादा हद हो चुकी है यूपीपीआरपीबी में। ठीक है, अब मेन दिक्कत तो उन बच्चों के साथ है जिनकी एज निकल रही है। अब यही होगा कि अब उसके लिए ये लोग या तो फिर कोई कंसिडरेशन करें, अगर नहीं करेंगे तो फिर एक बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। लेकिन उम्मीद है कि करना चाहिए। बाकी जैसी एजेंसी की इच्छा, जैसी सरकार की इच्छा, वो अपने आगे किसी की सुनती नहीं है। तो चलिए, इस जो भी दिक्कत आपको समस्या होगी वो आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलता रहेगा हम वीडियो के माध्यम से आप तक ज़रूर पहुंचाते रहेंगे। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।